जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? यह बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेंगे। दोस्तों, आज है अक्षय आंवला नवमी। तो आज के इस वीडियो के माध्यम से हम आप लोग को बताएंगे कि आज कौन से शुभ मुहूर्त में आपको आंवले के वृक्ष की पूजा करनी है, पूजा का शुभ मुहूर्त क्या है उसकी जानकारी देंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक करेंगे और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके मेरे इस वीडियो को शेयर करेंगे। कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की नवमी को आंवला नवमी के रूप में मनाया जाता है। इसे अक्षय नवमी के नाम से भी जाना जाता है। इस दिन आंवले के वृक्ष की पूजा करने का विधान है। लोग व्रत करने के साथ साथ आंवले के वृक्ष की पूजा करते हैं। वह पूजन के पश्चात वृक्ष के नीचे बैठकर ही भोजन करने का विधान है। मान्यता है पूरे कार्तिक मास में ब्रह्म मुहूर्त में स्नान करने का विशेष महत्व माना जाता है, लेकिन मान्यता है कि आंवला नवमी पर स्नान करने से अक्षय पुण्य की प्राप्ति होती है। माना जाता है कि आंवले के वृक्ष की जड़ में भगवान विष्णु का वास होता है। आंवला नवमी पर अच्छे स्वास्थ्य और सुख समृद्धि व शांति के कामना के लिए आंवला वृक्ष का पूजन किया जाता है। बात करें अक्षय आंवला नवमी शुभ मुहूर्त की, तो कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की नवमी तिथि का प्रारंभ 12 नवंबर 2021 दिन शुक्रवार को प्रातःकाल पाँच बजकर इक्यावन मिनट पे हो जाएगा। वहीं नवमी तिथि की समाप्ति 13 नवंबर 2021 दिन शनिवार को प्रातःकाल पाँच बजकर इकतीस मिनट पे होगी। अक्षय नवमी का शुभ मुहूर्त, पूजा का शुभ मुहूर्त है प्रातःकाल छह बजकर इकतालीस मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर पाँच मिनट। पूजा की विधि क्या है, तो प्रातःकाल स्नान आदि से निवृत्त कर होकर स्वच्छ एवं स्वच्छ प्रातःकाल स्नान आदि से निवृत्त होकर स्वच्छ वस्त्र धारण करें। आंवले के वृक्ष के पास जाकर वृक्ष को हल्दी, कुमकुम, फल, फूल आदि से विधिवत पूजा करें। आंवला वृक्ष की जड़ में जल और कच्चा दूध अर्पित करें। आंवले के पेड़ के तने में कच्चा सूत या मौली लपेटते हुए आठ बार परिक्रमा अवश्य करें। इसके बाद पूजा करने के पश्चात कथा पढ़े या श्रवण करें। पूजन करने के साथ ही इस दिन परिवार के सदस्यों के साथ मिलकर आंवले के पेड़ के नीचे बैठकर भोजन करें। उम्मीद करती हूँ कि आज की जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks.